स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल SG food world में। मैं लौटी हूँ हेल्दीएस्ट indian breakfast के साथ, जिसका नाम है poha. High nutrients value poha recipe बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में बहुत टेस्टी। अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग तरह से इसे बनाया जाता है। मैं आज आपको बहुत ही इजी तरीके से इसे बनाना सिखाऊंगी ताकि ये झटपट बन जाए और आपकी फैमिली में सबको बहुत पसंद आए। रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें ताकि लेटेस्ट recipes की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। और देरी ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं। पोहा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिए तीन cup poha. Poha medium size लेना है आपको, ना ज़्यादा बारीक ना ज़्यादा मोटा। और लेने हैं तीन प्याज, जिसे चॉप कर लेना है मीडियम साइज़ में, जैसे मैं इस वीडियो में दिखा रही हूँ। तीन टमाटर, उसे भी ऐसे ही कट कर लेंगे मीडियम साइज़ में। थोड़ा सा हरा धनिया चॉप कर लेंगे। एक चौथाई कप मूंगफली, peanuts भी कहते हैं इसे। मसालों से तो असली टेस्ट आता है पोहे में, तो देख लेते हैं क्या क्या मसाले लेने हैं। ढाई टीस्पून लेना है धनिया पाउडर, आधा टीस्पून राई, चार से पाँच कड़ी पत्ता लीव्स, डेढ़ टीस्पून सौंफ पाउडर, आधा टीस्पून सरसों, एक टीस्पून amchur पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च, एक टीस्पून ही हल्दी, एक Hari Mirch chopped की हुई, ढाई टीस्पून नमक। आप नमक कम या ज़्यादा कर सकते हैं स्वाद अनुसार। एक नींबू, नींबू को चॉपिंग बोर्ड पे हाथ से मसल के थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेंगे। इससे एक तो लेमन बहुत सॉफ्ट हो जाता है और लेमन जूस भी अच्छे से निकलता है। सारे Ingredients हमारे रेडी हैं। अब एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में ऐड करेंगे मेल्टेड घी। आप रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। चार से पाँच टेबलस्पून घी के लेने हैं। फ्लेम को मीडियम रखेंगे और ऐड करेंगे हींग चुटकी भर। घी गरम हो चुका है, फ्लेम को लो कर देंगे। ऐड करेंगे राई सरसों। राई सरसों से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है पोहे में। अब ऐड करेंगे चॉप किया हुआ onion और सौटे कर लेंगे।
मीडियम फ्लेम पर इसे भूनेंगे जब तक ये ट्रांसलूसेंट नहीं हो जाता, मतलब इसका कच्चापन नहीं चला जाता। प्याज बिल्कुल भुन चुका है। अब इसमें ऐड कर देंगे टमाटर, अच्छे से सौटे कर लेंगे। साथ ही ऐड करेंगे चॉप्ड Hari Mirch, मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है। अब सारे मसाले एक एक करके ऐड करेंगे। सबसे पहले ऐड करेंगे हल्दी, नमक, लाल मिर्च, कड़ी पत्ता लीव्स, सौंफ पाउडर, अमचूर, 2.5 टीस्पून dhaniya powder. अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। जिसे पोहे में खटमीठा टेस्ट अच्छा लगता है तो मसाले डालते समय उसमें 1 टीस्पून चीनी डाल दें। ऐड करेंगे एक नींबू का रस, मिक्स कर लेंगे अच्छे से। साथ ही ऐड करेंगे मूंगफली 1/4 cup. ये रोस्टेड peanuts हैं। मूंगफली से क्रंची टेस्ट आता है पोहे में। पोहे में आलू का टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है, तो जो आलू डालना चाहते हैं वो peanuts डालते समय आलू को डालें। बॉयल्ड आलू है तो उसे बारीक कट करके ऐसे ही डाल दें, और नहीं है बॉयल्ड तो उसे पहले बारीक कट करके डीप फ्राई करके फिर ऐड करें। और लो फ्लेम पर इस मिक्सचर को अच्छे से भुनने देंगे। इस दौरान हम पोहा रेडी कर लेते हैं। पोहे को 3 से 4 पानी में अच्छे से धो लेंगे, जैसे चावल धोते हैं। धोने के बाद 1-2 मिनट के लिए इसे पानी में भीगे रहने देंगे। बस 2 मिनट के लिए भिगोना है, इससे ज़्यादा नहीं, नहीं तो पोहा बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा और बिल्कुल खिला हुआ नहीं बनेगा। भीगने के बाद इसे एक छन्नी में ट्रांसफ़र कर लेंगे ताकि जो सारा पानी है एक्स्ट्रा वो सारा पानी निकल जाए। 2 से 4 मिनट के लिए इसे ऐसे ही रहने देंगे। आप देख सकते हैं वीडियो में कि पोहा कितने अच्छे से फूल गया है। हाथ से इसे चेक कर लेंगे कि पोहा रेडी हुआ है या नहीं। ये आपस में चिपक भी नहीं रहा है और बिल्कुल खिला खिला सा हो गया है। पोहा की जो ग्रेवी है वो भी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं घी निकलने लग गया है साइडों से। अब इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया जो हमने चॉप करके रखा था। अब ऐड कर देंगे पोहा। पोहा डाल रहे हैं तो आप देख सकते हैं कितना खिला खिला सा हो रहा है पोहा। इसको मिक्स करेंगे ऐसे कि पोहा टूटे नहीं। तो जैसे मैं मिक्स करके दिखा रही हूँ आपको, बिल्कुल वैसे ही मिक्स करना है, बहुत हल्के हाथ से। जो मसाला एक जगह इकट्ठा हो गया है उसको अलग-अलग करेंगे। फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे।
बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो चुका है और एक एक दाना बहुत ही खिला खिला बना है। गर्मा गर्म परोसें इसे। ज़रूर करें इस हेल्दी breakfast recipe को, जो कि बहुत ही टेस्टी है। भूलिएगा मत शेयर करना अपने सजेशंस एंड कमेंट्स, और साथ ही साथ शेयर करें इस रेसिपी को अपने दोस्तों के साथ। मिलूंगी ऐसी ही और हेल्दी टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।